ट्वेंटी वर्ल्ड कप में तीन मैचेज आपको देखने को मिलेंगे, South Africa, Nederland, Pakistan, Bangladesh और इंडिया और जिम्बाब्वे। कल हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बताया था कि पॉइंट्स टेबल में कौन सी टीम वो टॉप फोर पे रहेगी और किसके बीच में सेमीफाइनल मुकाबले खेले जाएंगे। उसमें से एक पार्ट हमारा सही हो गया, इंग्लैंड की टीम ने मैच को विन कर लिया, नंबर दो पे है एंड न्यूजीलैंड की टीम नंबर वन पे है। इस ग्रुप के सारे मुकाबले हो चुके हैं। अब यहाँ पे ग्रुप वन पे एक बार नज़र डाल लेते हैं क्विकली। यहाँ पे इंडिया की बात करें तो इंडिया ये वाला मैच जीत करके कल वाला पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पे बनी रहेगी और इंडिया का मुकाबला इंग्लैंड से होगा, ये तो हंड्रेड एंड वन परसेंट कन्फर्म हो चुका है। अब यहाँ पे बात करते हैं नंबर दो पे कौन सी टीम रहेगी। अब यहाँ पे डिपेंड करता है, वैसे तो देखा जाए South Africa की टीम को Nederland को आसानी से हरा देना चाहिए, लेकिन क्रिकेट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि अनप्रिडिक्टेड होती हैं। तो South Africa को ये मान करके चल रहे हैं नंबर दो पे रहेगी, उसका मुकाबला होगा न्यूजीलैंड के साथ सेमीफाइनल में। अब यहाँ पे देखते हैं कौन सी टीम विन करती है। बाकी यहाँ पे और भी सिनेरियोज हैं, जैसे अगर South Africa की टीम को Nederland की टीम हरा देती है तो फिर यहाँ पे इन टीम्स में भी चांसेज रहेंगे क्वालिफाई करने के। जल्दी से क्विकली मैं मेन बात पे, मेन मुद्दे की बात करूंगा, बाकी कोई भी बातें यहाँ पे नहीं होंगी। एडिलेड में ये मुकाबला होने वाला है। एडिलेड में बहुत सारे मैचेज आपने देखे इस सीजन होते हुए, उसके बारे में सबसे पहले मैं बात करूंगा। इस सीजन टोटल चार मैच इस वेन्यू पे हुए हैं, तीन मैच बैटिंग फर्स्ट, एक मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता था। इसके पहले जो मैचेज हुए थे, लास्ट मैच आपने क्या देखा कि यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, वो भी आपने देखा कि ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चार रन से मैच को जीता था, अदरवाइज अफगानिस्तान की टीम जीत भी सकती थी। अब यहाँ पे टोटल चार मैचेज खेले गए हैं। सबसे पहले उसको मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए इस वेन्यू पे क्या कुछ आपको देखने को मिलेगा। एवरेज स्कोर एक सौ सत्तर के आसपास है पहले इनिंग का। अब सबसे पहले लास्ट मैच से चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान के बीच में मुकाबला था, एक सौ अड़सठ रन बनाया ऑस्ट्रेलिया ने, अफगानिस्तान की टीम एक सौ चौंसठ ही बना पाई। दोनों ही इनिंग में काफ़ी अच्छे खासे विकेट्स गिरे, आठ विकेट पेसर ने लिए और चार विकेट स्पिनर ने लिए। यहाँ क्या निष्कर्ष निकलता है, एक सौ सत्तर के आसपास यहाँ पे स्कोर बन सकता है पहले बैटिंग करते हुए, और पेसर्स को यहाँ पे ज़्यादा मदद मिलती है। उसी दिन सेकंड मैच खेला गया जहाँ की आप देख सकते हो एक सौ पचासी बनाया न्यूजीलैंड ने, यहाँ पे आयरलैंड एक सौ पचासी बना पाई। सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट्स गिरे, यहाँ भी पेसर्स ने नौ विकेट लिए लेकिन स्पिनर्स ने भी छः विकेट लिए। यहाँ भी वही निष्कर्ष निकलता है, एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी के बीच में अगर कोई बड़ी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है तो वो बना सकती है, जैसे कि कल वाले मैच में आप देखोगे South Africa की टीम। Nederland की टीम पहले बैटिंग करती है तो जल्दी भी ऑल आउट हो सकती है। इसके अलावा इंडिया और बांग्लादेश के बीच में यहीं इसी वेन्यू पे मैच हुआ था, यहाँ भी इंडिया मजबूत थी तो इन्होंने 180 प्लस का स्कोर बनाया और बांग्लादेश 145 ही बना पाई। यहाँ पे आठ विकेट लिया था पेसर ने और मात्र दो विकेट स्पिनर को मिला। यहाँ भी पेसर्स हावी रहे, 180 प्लस का स्कोर बना और यहाँ पे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम हार गई।
इसके बाद एक और मैच आपको यहाँ पे देखने को मिला था जो कि जिम्बाब्वे और Nederland के बीच में था, जो कि लो स्कोरिंग गेम हुआ था। यहाँ आपने क्या देखा, 117 रन बनाया जिम्बाब्वे की टीम ने। Nederland ने मैच को चेस कर लिया था, फिर भी काफ़ी मुश्किल से चेस किया था, लेकिन लो स्कोरिंग गेम था इसलिए चेस हो गया। अदरवाइज तीन के तीन मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। लेकिन ये स्टैट्स अप्लाई नहीं होता है South Africa और यहाँ पे Nederland वाली टीम के बीच में, because South Africa strong है, पहले बैटिंग करे या सेकंड बैटिंग करे, जीतने का चांस South Africa का ही है। इस मैच की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 15 विकेट टोटल गिरे थे, जो कि 15 के 15 विकेट पेसर्स ने लिए थे, स्पिनर्स को एक भी विकेट नहीं मिला था। इन सभी डिस्कशन से दो बातें क्लियर हुई। यहाँ पे अगर South Africa की टीम पहले बैटिंग करती है 180 प्लस का स्कोर बनाएगी, प्लस यहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिलेंगे। और सेकंड बात क्या निकल के आती है, जो भी टीम यहाँ पे सेकंड बैटिंग करती है वो हार जाती है ज़्यादातर केसेज में। लेकिन ये बात इस मैच में अप्लाई नहीं होगा। अगर Nederland की टीम पहले बैटिंग करती है जल्दी ऑल आउट हो सकती है और South Africa आसानी से चेस कर सकती है। इस तरीके के मुकाबले में हम दो तरीके से टीम बनाते हैं। अगर जो मजबूत टीम है उसकी पहले बॉलिंग आती है तो हम क्या टीम बनाएंगे, अगर कमज़ोर टीम है Nederland की वो पहले बैटिंग करती है तो हम क्या टीम बनाएंगे। तो आपको दोनों ही टीम में बना करके दिखाता हूँ। डेली गिव अवे कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन ये है कि लीडी, ये जो यहाँ पे मेन ऑलराउंडर है Nederland के, जो कि एक समय केवल बैट्समैन हुआ करते हैं, लेकिन इधर में विकेट्स बहुत लेने लगे हैं, बैटिंग से ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस बॉलिंग से है, ये कितना रन बनाएंगे, कितना विकेट लेंगे, आंसर देने के लिए हैश टैग Saga Flashback. इसके अलावा hash tag S A versus N E D आपको टाइप करना है। जिसका भी सही आंसर आएगा, सबसे पहले आंसर आएगा उसको एक हज़ार रुपये का विनिंग प्राइस दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं टीम कैसे बनाती बनानी है। South Africa और Nederland में कोई भी कंपैरिजन नहीं है। South Africa नंबर तीन पे आती है आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में, Nederland नंबर सत्रह पे आती है। लेकिन ये बड़ी बात है कि इसने टॉप बारह टीम में क्वालिफाई किया था, तो टीम ख़राब नहीं है, टीम अच्छी है। अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले South Africa के कौन से प्लेयर आपको लेके चलने हैं। यहाँ पे अगर पहले बॉलिंग आती है South Africa की तो क्या टीम हम बनाएंगे, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। इनकी तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट पेसर है जो कि चार ओवर बॉलिंग कराते हैं, नॉर्किया, रबाडा, लुंगी नगीडी और यहाँ से परनेल। ये चार पेसर आपको लेके चलने हैं, प्लस आपको यहाँ पे सामसी को भी लेके चलना है अगर पहले बॉलिंग आती है उस केस में। सेकंड बॉलिंग आती है तो इनमें से आपको चार प्लेयर को या पांचों प्लेयर को भी आप लेके चल सकते हो। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में आपको क्विंटन डिकॉक को लेकर के चलना है। एक और बैट्समैन जो आपको लेना है वो होंगे यहाँ पे रिले रसो। हम ये मान के चलेंगे कि जल्दी ऑल आउट हो जाएगी Nederland की टीम, और जो टॉप थ्री में से जो टॉप टू जो इनफॉर्म बैट्समैन है वो अच्छा स्कोर बनाएंगे। वैसे लास्ट के दो मैच से डिकॉक फ्लॉप हो रहे हैं, एक रन जीरो रन की इनिंग खेली है, उसके पहले सिक्सटी थ्री या फोर्टी सेवन की इनिंग खेली थी।
रसो की बात की जाए, ये भी लास्ट के दो मैच से फ्लॉप हो रहे हैं। एक मैच में 109 रन बनाया था इन्होंने, जो पहला मैच इन्होंने खेला था। इसके अलावा यहाँ पे तेम्बा बेउमा लास्ट मैच में अच्छी फॉर्म में दिखे, छत्तीस रन बनाया था इन्होंने, बट ये उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे, कंसिस्टेंट नहीं है, इसलिए हम इनको नहीं लेंगे। आप यहाँ पे चाहो तो आप एक चेंज कर सकते हो, परनेल की जगह पे आप यहाँ पे ले सकते हो आ, मार्करम को। मार्करम भी एक अच्छी चॉइस हो सकती है, अगर स्टार्टिंग से एक दो विकेट गिर गया तो मार्करम भी अच्छा कर सकते हैं। इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी ज़्यादा है इसको देखते हुए। एक मैच में इन्होंने बॉलिंग भी की थी, बैटिंग से अच्छा कर रहे हैं, पचास बावन बनाया था, एक में बीस बनाया था। तो इस तरीके से आपको टीम बनानी है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि अगर पहले बॉलिंग आती है South Africa की तो आपको कौन से वो चार प्लेयर होंगे जो कि आपको Nederland के लेने हैं। तो गिने चुने चार प्लेयर हैं, वो आपको भी पता है। यहाँ पे आपको इनको लेकर के चलना है जो कि लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं हर टीम के खिलाफ। लास्ट मैच में भी दो विकेट लिया, उसके पहले कुछ खास नहीं कर पाए, उसके पहले भी दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट। बैटिंग से रन बनाए चाहे नहीं बनाए, इनको विकेट मिल जाता है, चाहे एक ओवर बॉलिंग करे चाहे दो ओवर बॉलिंग करे, इनको विकेट मिलना ही मिलना है। इनकी टीम की तरफ से ग्लोवर लास्ट के दो मैच से दो दो विकेट ले रहे हैं, बट South Africa के अगेंस्ट मेरे को नहीं लगता विकेट लेंगे। इनको तब हम लेंगे जब Nederland की पहले बॉलिंग आएगी। अभी फ़िलहाल हम इनको इग्नोर करेंगे। हम ये मान के चलेंगे South Africa की टीम पे ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरेंगे, नौ या दस विकेट से या आठ विकेट से मैच को विन कर जाएगी। ये हम मान करके टीम बनाएंगे अगर South Africa की पहले बॉलिंग आती है। जो सेकंड इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो कॉलिन एकरमैन है, जो कि न्यूजीलैंड के लिए भी खेलते हैं। डोमेस्टिक सुपर स्मैश में आपने इनको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए देखा होगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लॉवेन बैन बीक को हम ले सकते हैं अगर पहले बॉलिंग आती है। वैसे इन्होंने लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, इसके अलावा ये बिल्कुल पूरी तरीके से फ्लॉप रहे हैं। सेम इनकी टीम की तरफ से जो क्लासेन है ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बट ये पूरी सीरीज में फ्लॉप रहे हैं। पॉइंट्स हैं इनका जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये पहले के मैचेज में है, एक एक विकेट दो तीन चार मैच में लिया है। पहला मैच जो क्वालिफायर था वहाँ दो विकेट इन्होंने लिया था। इनके जो कंसिस्टेंट प्लेयर है वो मिकरेन है। मिकरेन की बात की जाए तो लगातार इनको विकेट्स मिल रहा है। लास्ट मैच में तीन विकेट लिया, उसके पहले एक एक दो दो, तो इनको आप चारों ट्राई कर सकते हो। ट्राई करने के लिए आपको डायरेक्टली यहाँ से कॉलिन एकरमैन को हटाना है और इनको अपनी टीम में ले लेना है। इसके अलावा इनकी टीम की तरफ से मैक्स और डाउड हैं जो कि बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। फिफ्टी टू बनाया लास्ट मैच में, एक मैच में सेवेंटी वन बनाया था, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा टॉम कूपर को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो आप, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड प्लेयर हैं, आपने इनको कई बार बिग बैश लीग में भी देखा होगा खेलते हुए, बहुत एक्सपीरियंस्ड है, ट्राई कर सकते हो या फिर माइबर्ग को ले सकते हो, बट मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉम कूपर होंगे जो कि ज़्यादा अच्छी बैटिंग कर लेते हैं। थर्टी टू रन की इनिंग खेली थी। तो अगर यहाँ पे पहले बॉलिंग आती है South Africa की तो हम इस टीम से जाएंगे। यहाँ पे मिकरेन को लेकर के आप चेंज कर सकते हो, या तो कॉलिन एकरमैन या तो मिकरेन। मिकरेन एक बहुत अच्छे विकेट टेकिंग बॉलर है, तो इनको बिल्कुल अपनी टीम में लेना चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा विकेट टेकिंग बॉलर यहाँ पे नॉर्किया हैं और लुंगी नगीटी, इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो आप। इसके अलावा कुछ डिफरेंट करना है तो फिर यहाँ पर डिकॉक को आप सी वी सी कर सकते हो, जो कि विकेट कीपिंग से और बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं।
आपको अगर Nederland को प्रेफर करना है, उनकी तरफ से आपको लगता है कि इस मैच में भी इनको विकेट मिलेगा या रन बनाएंगे तो आप बना सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पे बात करते हैं अगर Nederland की पहले बॉलिंग आती है उस केस में यहाँ पे कुछ बॉलर्स भी हमको कवर करने होंगे Nederland के, बैट्समैन कम करके, बिकॉज यहाँ पे South Africa के ज़्यादा बैट्समैन की बैटिंग आएगी। इसके अलावा यहाँ पे Nederland के बैट्समैन बॉलर जो है डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे, उनको विकेट्स मिल सकता है। एंड इसके अलावा South Africa के जो बॉलर्स हैं, हो सकता है कि उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट बॉलर आपको लेके चल रहे हैं, सभी को हो सकता है विकेट ना मिले। तो यहाँ पे सबसे पहले Nederland की तरफ से आपको मिकरेन को लेकर के चलना है, जो कि एक विकेट टेकिंग बॉलर है। इसके अलावा यहाँ पे ग्लोवर को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, फिलहाल मैं इनको ट्राई नहीं कर रहा हूँ। वैसे लास्ट के दो मैच से इनको दो दो विकेट मिला हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे इनको आपको लेकर के चलना ही है, प्लस आपको यहाँ पे मैक्स और डाउट को लेकर के चलना है। ये तीन प्लेयर तो आपके लिए मस्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा कौन से प्लेयर लेने हैं, यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में दो इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। एक तो, तो यहाँ पे ग्लोवर है, ये कुछ खास नहीं कर पा रहे इसलिए फ़िलहाल हम इनको नहीं लेंगे। एंड यहाँ पे लॉवन वैन बीक है, ये भी काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है। लास्ट मैच में दो विकेट लिया, एक मैच में इन्होंने एक विकेट लिया था, कुछ खास ये भी उतना नहीं कर पा रहे, बट फिर भी यहाँ पे अगर दोनों में कंपेयर किया जाए तो ग्लोवर को चूँकि विकेट मिल रहा है इसलिए हम इनको ट्राई कर सकते हैं। प्रिंगल अगर खेलते हैं तो लेफ्ट आर्म स्पिनर है, हाँ, तो काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं, राइट हैंडर्स के अगेंस्ट ये भी विकेट ले सकते हैं, इनको भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो इनको लेना है ग्लोवर को या तो इनको लेना है, ये आपको डिसाइड करना है। फ़िलहाल के लिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ, इनके साथ भी आप जा सकते हो, उनके साथ भी जा सकते हो, दोनों को हो सकता है एक एक या दो दो विकेट मिल जाए। यहाँ पे चार प्लेयर में मैंने क्या चेंज किया, एक बैट्समैन मैंने यहाँ पे हटाया Nederland का कूपर, और यहाँ पे एक्स्ट्रा बॉलर हमने ले लिया। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बैट्समैन हमको लेना है South Africa का, तो यहाँ पर सबसे पहले हम डिकॉक को ही लेंगे अपनी टीम में, प्लस यहाँ से हम मार्करम को लेंगे, प्लस यहाँ पे रिले रसो को लेंगे। यानी यहाँ पे टॉम कूपर की जगह पे हमने मार्करम को अपनी टीम में जगह दे दी। आप चाहो तो मिलर को भी ले सकते हो, लेकिन विकेट्स हो सकता है ज़्यादा ना गिरे। इसके बाद यहाँ पे आपको परनेल को लेना है एज इट इज, क्योंकि ये बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, बट इनकी बैटिंग आना मुश्किल है। तो यहाँ पे नॉर्किया, रबाडा और लुंगी नगेटी, ये तीन प्लेयर तो आपको लेने हैं, प्लस यहाँ पे परनेल। मैं इस केस में यहाँ से सामसी को मैंने हटा दिया क्योंकि यहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा विकेट्स मिल रहे हैं, लेकिन सामसी किसी का भी विकेट ले सकते हैं। आपको पता है इनको खेलना इतना भी आसान नहीं है बैट्समैन के लिए, तो आप अगर चेंज करना चाहो तो परनेल की जगह पे इनको ले सकते हो, फिलहाल के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ। तो इस तरीके से मैंने टीम बनाई है। यहाँ एक बॉलर मैंने इंक्रीज कर दिया अगर Nederland की पहले बॉलिंग आती है। कैप्टन वाइस कैप्टन की वही चॉइस है अभी भी, लेकिन इस केस में आप डिकॉक को बना सकते हो कैप्टन, पहले बैटिंग आएगी तो बड़ा स्कोर खड़ा कर सकते हैं। मार्करम या तो रिले रसो का वाइस कैप्टन बना सकते हो।
एंड इसके अलावा यहाँ पे डिफरेंशियल पिक के तौर पे आप यहाँ पे अगर आपको लगता है रसोफ फ्लॉप होंगे या तो ये फ्लॉप होंगे तो डेविड मिलर को आप ले सकते हो, जिनको कम लोग ले रहे हैं। प्लस कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस अभी भी नॉर्किया है। इसके अलावा यहाँ पे लुंगी नगीडी हैं ये। एंड इसके अलावा रबाडा को बहुत कम लोग बना रहे हैं, लेकिन बहुत बड़े प्लेयर हैं, फॉर्म में उतनी अच्छी नहीं है, तो आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सारी बातें बता दी, बस मेगा गिव अवे कॉन्टेस्ट जो हमने 10 लाख का रखा है, इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, कोई भी एक कमेंट कर सकते हो। इसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल और Telegram Channel को ज्वाइन और सब्सक्राइब करना है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके अलावा ये 10 लाख 12 लोगों में डिवाइड किया जाएगा। नंबर 1 पे आने वाले को 3 लाख, नंबर 2 पे आने वाले को 2 लाख, बाकी जो यहाँ पे पैसा बचा हुआ है वो 10 लोगों में पचास पचास हज़ार रुपये डिवाइड किए जाएंगे, 5 लाख रुपए। तो आप जल्दी करिए, आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके जाइएगा, आपके लिए इतनी मेहनत की जा रही, जा रही है। हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है एकमात्र यही है, nine one four zero two double three four seven four. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट चंदू संकुरी साइनिंग आउट, बाय बाय।